कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महिने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दौरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुई है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी सम्वेदना व्यक्त करता हुँ साथियों एक वाइरस ने एक वाइरस ने दुनिया को तहस्त नहस्त कर दिया है विश्व भर में करोडों जिंदगीयों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना, हारना, तूटना, बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्दी से ही लगातार सुनते आये हैं कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले की दुनिया को वैशिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही है उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हम दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो यह हमारा सपना ही नहीं यह हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हां इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई है मैं कुदाहरन के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे है यह हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकप के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृति, भारत के संस्कार उस आत्मनिर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्माँ वसुधयव कुटम कंप है भारत जब आत्मनिर्भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शान्ति की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो, जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो, जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो, जो अपनी आस्था में माता भुमी ही, पुत्तो अहम पृत्विया, इसकी सोच रखती हो, जो पृत्विय को मा मांती हो, वो संस्कृती, वो भारत भुमी, जब आत्म निर्भर बनती है, तब उससे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है, भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है, भारत के लक्षों का प्रभाव, भारत के कारियों का प्रभाव, विश्व कल्यान पर पड़ता ही है, जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है, तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है, टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो, भारत के अभ्यानों का असर, दुनिया पर पड़ता ही है, इंटरनेशनल सोलर अलाइंस, ग्लोबल वार्मिंग के खिलाप, भारत की दुनिया को सौगात है, इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल, मानोव जीदवगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है, जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ ही दुनिया में आज, भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है, इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है, तो स्वाभाविक है, हर भारतियक गर्व करता है, दुनिया को विश्वास होने लगा है, कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है, मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है, सवाल यह है, कि आखिर कैसे, इस सवाल का भी उत्तर है, 130 करोड देश वाजियों का, आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब, साथियों, हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है, भारत जब सम्रत्य था, सोने की चिडिया कहां जाता था, संपन्न था, तब सदा, विश्व के कल्यान की राह पर ही चला, वक्त बदल गया, देश गुलामी की जंजीरों में जखड़ गया, हम विकास के लिए तरस्ते रहे, आज फिर भारत, विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है, तब भी, विश्व कल्यान की राह पर अटल है, याद करिए, इस सताब्दी की शरुवात के समय, वाइटू के संकट आया था, भारत के टेक्नलोलोजी एक्सपर्ट्स ने, दुनिया को उस संकट से निकाला था, आज हमारे पास साधन है, हमारे पास सामर्थ है, हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है, हम बेस्ट प्रोड़क्स बनाएंगे, अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे, सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे, ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे, साथियों, मैंने अपनी आँखों के सामने, कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं, हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा, सब कुछ द्वस्त हो गया था, ऐसा लगता था, मानो कच्छ मौद की चादर ओड़ कर सो गया हूँ, उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था, कि कभी हालत बदल पाएंगे, लेकिन देखते ही देखते, कच उठखड़ा हुआ, कच चल पड़ा, कच बढ़ चला, यही हम भारतियों की संकल्प शक्ती है, हम ठान लें, तो कोई लक्ष असंभव नहीं, कोई राह मुश्किल नहीं, और आज तो चाह भी है, राह भी है, यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना, भारत की संकल्प शक्ती ऐसी है, कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है, साथ्यों आत्म निर्भर भारत की ये भग्वे इमारत, पांच पीलर्स पर खड़ी होगी, पहला पिलर, एकोनोमी, एक ऐसी एकोनोमी, जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं, बलकि कांटम जम्प लाए, दूसरा पिलर, इंफास्ट्रक्चर, एक ऐसा इंफास्ट्रक्चर, जो आदुनिक भारत की पहचान बने, तीसरा पिलर, हमारी सिस्ट्रिम, एक ऐसा सिस्ट्रम, जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं, बलकि 21 सदी के सपनों को साखार करने वाली, टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो, चौधा पिलर, हमारी डेमोग्राफी, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी, वाइब्रन डेमोग्राफी, हमारी ताकत है, आत्म निर्भर भारत के लिए, हमारी उर्जा का स्रोथ है, पांचवा पिलर, डिमांड, हमारी अर्थे बवस्ता में, डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है, जो ताकत है, उसे पूरी ख्षमता से, इस्तेमाल किये जाने की जरुवत है, देश में डिमांड बढ़ाने के लिए, डिमांड को पूरा करने के लिए, हमारी सप्लाई चेन के, हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है, हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्ता को हम मजबूत करेंगे, जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो, हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो, साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए, नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्टना कर रहा हूँ, ये आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत भ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा, साथियों, हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्टना की थी, जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है, उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है, बीस लाग करोड रुपिय का है, ये पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है, इन सब के जरिये, देश के विबिन वर्गों को, आर्थिक ववस्ता की कडियों को, बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज, दो हजार बीस में, देश की विकास यात्रा को, 20 लाग्स 2020 में, आत्म निर्भर भारत भ्यान को, एक नई गति देगा, आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए, इस पैकेज में, लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज, सभी पर बल दिया गया है, ये आर्थिक पैकेज, हमारे कुटिर उद्ध्योक, गरह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं, जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है, ये आर्थिक पैकेज, देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं, जो हर सिती, हर मौसम में, देश वाज़ियों के लिए, दिन रात परिश्णम कर रहा है, ये आर्थिक पैकेज, हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं, जो इमानदारी से टेक्स देता है, देश के विकास में अपना योगदान देता है, ये आर्थिक पैकेज, भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं, जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है, कल्षे सुरू करके, आने वाले कुछ दिनों तक, वित्त मंत्री जी द्वारा, आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित, इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे, साथियों, आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए, बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ, अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है, आपने भी अनुभव किया है, कि बीते छे वर्षों में, जो रिफॉर्म्स हुए, उनके कारण, आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं, अधिक सक्षम, अधिक समर्थ, नजर आई हैं, वर्ना कौन सोच सकता था, कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी, वो पूरा का पूरा, गरीब की जेब में, किसान की जेब में पहुँच पाएगा, लेकिन यह हुआ, वो भी तब हुआ, जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे, ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे, जन्धमन, आधार, मोबाइल, जे, ए, एम, जेम की त्री सक्ति से जुड़ा, सिर्फ एक रिफॉर्म था, जिसका असर हमने अभी देखा, अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है, नई उचाई देनी है, ये रिफॉर्म्स, खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे, ताकि किसान भी ससकत हो, और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो, ये रिफॉर्म्स, रेशनल टैक्स सिस्टम, सरर और स्पस्ट नियम कानूं, उत्तम इंफास्रक्टर, समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सिच, और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे, ये रिफॉर्म्स, बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे, निवेश को आकरशित करेंगे, और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे, साथियों, आत्म निर्भरता, आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है, आत्म निर्भरता, ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीज परधा के लिए भी देश को तयार करती है, और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते, ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए है, इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है, इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी, साथियों, ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है, लेकिन इनी परिश्चितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति, उनकी संयम सक्ति का भी दर्शन किया है, खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं, ठेला लगाने वाले हैं, पट्री पर सामान बेचने वाले हैं, जो हमारे स्रमिक साती हैं, जो गरों में काम करने वाले भाई बहने हैं, उन्होंने इस दोरान बहुत कश्ट जेले हैं, तपच्या किया हैं, जाक किया हैं, ऐसा कौन होगा, जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं कियां, अब हमारा कर्टब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का, उनके आर्थि हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का, इसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपालक हो, हमारे मच्वारे साती हो, संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से, हर तपके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा, साथियों, कोरोना संगट में हमें, लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाई चेन, इसका भी महत्वप बराबर समझा दिया है, संगट के समय में, लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है, लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है, समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें, अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा, आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिल्कुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्रान्निंग की, उन पर गर्व किया, तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए। इसलिए, आज से हर भारतवासी को, अपने लोकल के लिए वोकल बनना है लोकल के लिए वोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिदने हैं बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ याद करता हूँ जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगरे किया था ये भी कहां था कि देश के हैंडलूम वरकर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड तर पर पहुंच गई इतना ही नहीं उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास्ता लेकिन परणाम मिला बहुत अच्छा परणाम मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाएं हम मास्क पहनेंगे दोगजदुरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चराण लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्जों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैसे पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम करोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम शुखम अर्थात जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं वही सूख है आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोर देश्वासों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा अब एक नई प्राण शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे ले करके हमें आगे बढ़ना है जब आचार विचार करतब्य भाव से सराबोर हो करमडता की पराकाष्टा हो कौशल्य की पूजी हो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत बहुत शुबकामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्थ का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने राष्ट को संबोधित किया और जब आज संबोधित किया तो आगे के रोड माप किये